लोक आस्था के महापर्व छठ की शुरुआत हो गई है और चारों ओर छठ पर्व की धूम देखने को मिल रही है। घर घर छठी मैया के गीत बज रहे हैं और चूल्हे में ठेकुआ प्रसाद तैयार हो चुका है। चार दिवसीय छठ पर्व की रौनक ऐसी होती है जिसमें केवल घर परिवार के लोग ही नहीं बल्कि आस पड़ोस के लोग भी रमते हुए नजर आते हैं। छठ पर्व की शुरुआत सत्रह नवंबर से हो चुकी है और बीस नवंबर को उगते हुए सूर्य को अर्घ देने के बाद छठ पूजा का समापन होगा, पारण होगा। उगते हुए सूर्य को तो अन्य दिनों में भी अर्घ दिया जाता है, लेकिन छठ एकमात्र ऐसा पर्व है जिसमें डूबते हुए सूर्य को भी अर्घ देने की परंपरा है। प्रकृति की पूजा का ये बहुत बड़ा त्योहार है। ये इस बात का संदेश देता है कि अस्त के बाद उदय जरूर होता है। वह इसके पीछे एक मान्यता ये भी है कि जिसके अनुसार सूर्य जब अस्त होते हैं तो वो अपनी दूसरी पत्नी प्रत्यूषा सूर्य के अंतिम किरण के साथ रहते हैं, जिन्हें अर्घ देने से मनोवांछित फल मिल जाता है। कार्तिक शुक्ल की षष्ठी तिथि को अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ दिया जाता है, जो कि इस साल उन्नीस नवंबर दो हज़ार तेईस को है। वहीं बीस नवंबर दो हज़ार तेईस को कार्तिक शुक्ल सप्तमी के दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाएगा। इसे उषा अर्घ या उदयमान सूर्य अर्घ कहा जाता है। इस तरह इन दोनों दिनों में अर्घ देने के बाद ही छठ का जो व्रत है वो संपन्न होता है। लेकिन इस बात का विशेष ध्यान रहता है कि छठ पूजा में सूर्यदेव को अर्घ समय पर दें। इसलिए जान लीजिए कि आपके शहर में छठ पूजा के लिए संध्या और उषा अर्घ का क्या समय है। तो उन्नीस और बीस नवंबर दो हज़ार तेईस को सूर्यास्त और सूर्योदय का समय। छठ पूजा की धूम हर तरफ दिखाई दे रही है। हर कोई अब तैयारियों में लगा हुआ है। छठी मैया और सूर्यदेव की उपासना का ये महत्वपूर्ण और महापर्व खास महत्व रखता है। आम जीवन पर भी इसका गहरा असर पड़ता है। सूर्य की उपासना से हर मनोकामना पूरी होती है। लोग खोया हुआ मान सम्मान, धन, वैभव, नौकरी, संतान की इच्छा के लिए इस त्योहार को करते हैं। शुद्धता, पवित्रता से छठ पूजा की की जाती है। छठ पूजा का जिक्र महाभारत समेत कई ग्रंथों में है। इसकी शुरुआत को लेकर कई कहानियां प्रचलित है जिस जो इसके महत्व को दर्शाता है। पटना के कई घाटों पर आज जो खूबसूरत नज़ारा है वो देखने के लिए मिलता है। बताया जाता है कि कर्ण ने भी सूर्य उपासना की थी। मान्यता है कि एक कथा प्रचलित है कि छठ पर्व की शुरुआत महाभारत काल के दौरान हुई। इस पर्व को सबसे पहले सूर्यपुत्र कर्ण ने सूर्य की पूजा करके शुरू की। कहा जाता है कि कर्ण भगवान सूर्य के परम भक्त थे। वो रोज घंटों पानी में खड़े होकर सूर्यदेव को अर्घ देते थे। सूर्य की कृपा से ही वो महान योद्धा बने। वहीं से पानी में खड़े होकर अर्घ देने की परंपरा शुरू हुई। महाभारत काल से जुड़ा हुआ एक और कथा प्रचलित है जिसमें पांडव और द्रौपदी ने अपना खोया हुआ मान सम्मान, धन दौलत, राजपाट को वापस पाने के लिए छठ किया था। इसके बाद सभी हस्तिनापुर को लौट आए। इस व्रत के जरिए पांडवों को राजपाट भी वापस मिला। रामायण काल में भी छठ का जिक्र मिलता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार चौदह वर्ष वनवास के बाद जब भगवान राम अयोध्या लौटे थे तो रावण वध के पाप से मुक्त होने के लिए ऋषि मुनियों के आदेश पर राजसूय यज्ञ करने का फैसला किया गया। मुग्दल ऋषि ने मां सीता को गंगा जल छिड़क कर पवित्र किया और कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष षष्ठी तिथि को सूर्यदेव की उपासना करने का आदेश दिया। इसके बाद माता सीता ने छह दिनों तक सूर्यदेव भगवान की पूजा की थी।
बताया जाता है कि प्रियव्रत नामक एक राजा की कोई संतान नहीं थी। इसके लिए उसने हर जतन कर डाले, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। राजा आत्महत्या करने का मन बना चुका था। तभी सपने में सृष्टि देवी प्रकट हुई और सूर्य उपासना के लिए कहा। राजा ने ऐसा ही किया और संतान की प्राप्ति हुई। उसके बाद से ही राजा ने अपने राज्य में ये त्योहार मनाने की घोषणा कर दी। कलयुग में छठ को लेकर ये कहानी प्रचलित है कि सबसे पहले बिहार के पुराने गया जिले के देव में छठ पर्व किया गया। देव अब औरंगाबाद में स्थित है। कहा जाता है किसी जमाने में एक व्यक्ति को कुष्ठ रोग हुआ था। इसके निवारण के लिए उसने कार्तिक महीने की षष्ठी तिथि को भगवान सूर्य की उपासना की। इससे वो शीघ्र ही ठीक हो गया। उस समय से इस पर्व को आस्था के साथ मनाया जाने लगा है। और आप सभी को छठ महापर्व की ढेरों शुभकामनाएं। उम्मीद है कि छठी मैया आप सभी की मनोकामना जरूर पूरी करेगी।